एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का एक और न्यू gameplay video में। और आज हम एक बार फिर से खेलने जा रहे हैं gamer shop simulator. तो आप में से शायद से कईयों को याद होगा कि हमने इस गेम को पहले भी खेला था, लेकिन उस समय इसके सिर्फ दो ही एपिसोड आए थे। वैसे देखो गेम तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, लेकिन उस समय क्या था, इसमें काफ़ी सारे बग्स थे, काफ़ी सारे ग्लिचेस थे, तब मैंने ये जो सीरीज़ थी इसको रोक दिया था। लेकिन अभी कुछ टाइम पहले इसका एक बहुत ही बड़ा अपडेट आया जिसमें जितने भी बग्स थे, ग्लिचेस थे, वो सारे फिक्स हो चुके हैं और साथ ही साथ काफ़ी सारी जो नई चीज़ें हैं वो हमें इसमें देखने को मिलने वाली है। तो काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा, ठीक है। और वैसे भी देखो अपना जो एक बिजनेस है internet cafe का, वो तो हमने बंद कर दिया है, लेकिन अपना जो दूसरा बिजनेस है आज हम वो स्टार्ट करने जा रहे हैं। ओके, तो जो अपना गेम है वो स्टार्ट हो चुका है और वो रही सामने अपनी शॉप, जो कि एक बहुत ही ज़्यादा मशहूर शहर में है। हाँ, मुझे इस शहर का नाम नहीं पता, लेकिन ये शहर बहुत ही ज़्यादा मशहूर है। फिलहाल एक काम करता है, फटाफट चल के जो अपनी शॉप है उसको ओपन करते हैं। और ये जो सबसे पहले जो इसकी शटर्स है ना, जो प्लेट है, तो पहले मुझे वो हटानी पड़ेगी। और देखो एक चीज़ मैं आपको और क्लियर कर दूँ कि जितना भी अपना डाटा था ना, जो कि हमने दो एपिसोड में जितना भी काम किया था, वो सारा डिलीट हो चुका है उस अपडेट की वजह से। लेकिन चलो अपनी जो शॉप है उसका गेट ओपन हो चुका है। लेकिन देखो एक minute, you need to hire a tailor, एक मिनट रुको भाई, पहले साफ़ सफाई करने दो, क्योंकि अपनी जो शॉप है भाई इसमें इतना ज़्यादा कचरा है, ठीक है। इसको फटाफट से साफ़ करते हैं, उसके बाद हमें ना एक जो एम्प्लॉय है उसको हायर करना पड़ेगा, ठीक है। तो लेकिन उससे पहले सबसे पहले सफाई ज़रूरी है, ठीक है। और देखो एक चीज़ ना इस बार और अच्छी हो चुकी है कि इस बार अपने पास एक बैकपैक है। पिछली बार क्या था, देखो अभी अपने पास एक दो तीन चार पाँच स्पेस है, जिसमें से दो तो हमने जो गार्बेज है वो रख रखा है, लेकिन अभी नीचे दस, दस जो स्लॉट्स है वो अभी भी खाली है, लेकिन वो लॉक्ड है। और देखो अपने पास ना इस बार एक स्किल का ऑप्शन भी है, जिसमें जो अपनी मूवमेंट है और जो अपने बैकपैक की जो आ, क्या कहते हैं कैपेसिटी है, हम उसको बढ़ा सकते हैं, ठीक है। मूवमेंट में करेंगे तो अपनी स्पीड थोड़ी सी तेज़ होगी, लेकिन दो दो हज़ार डॉलर भाई मेरे पास कितने, सिर्फ छः सौ पचास डॉलर पड़े हैं। एक मिनट रुको, अभी इसको बाद में करेंगे। सबसे पहले भाई अपनी शॉप को तो थोड़ा सा बढ़िया सा बना ले, लेकिन गंद तो बहुत ही ज़्यादा। सबसे पहले ना इसको साफ़ करना पड़ेगा। और देखो भाई पेंट भी अपने आप हो रखा है, पिछली बार तो पता नहीं अजीब सी दीवारें थी, लेकिन चलो इस बार काफ़ी ज़्यादा सही है। तो अभी फटाफट ना इसकी साफ़ सफाई करते हैं। और एक मिनट यार, ये जो अपना ऑफिस है ना, जो अपना ऑफिस और साथ ही साथ ये अपना वेयर हाउस भी है, ठीक है, मुझे इसको भी तो साफ़ करना पड़ेगा भाई, कचरा बहुत ही ज़्यादा है। तो अभी ये काम करते पहले जितना भी कचरा है ना पहले मैं उसको साफ़ करता हूँ, ठीक है। उसके बाद ना हम थोड़ा बहुत सामान अपनी शॉप के लिए ख़रीदेंगे, ठीक है, और अपनी जो शॉप है उसको स्टार्ट करेंगे। वैसे पैसा अपने पास कम है, लेकिन इस बार एक ऑप्शन और है बैंक का, ठीक है, तो हम लोन वगैरह भी ले सकते हैं, लेकिन मुझे लग रहा है कि लोन लेने की अभी ज़रूरत है नहीं, क्योंकि अगर हम लोन लेंगे तो भाई उसकी जो इंटरेस्ट है, ठीक है, हमें वो भी पे करना पड़ेगा। लेकिन चलो वो तो बाद में हम देखेंगे। सबसे पहले ये जितनी भी यहाँ पे कूड़ा कचरा है, जितना भी न्यूज़पेपर, जो बॉटल्स वगैरह, जितने भी पैम्पलेट वगैरह गिर रखे हैं, पहले सबको फटाफट से साफ करते हैं, ठीक है। जो अपनी शॉप है पहले इसको एकदम से भाई बिल्कुल चिकना बना देते हैं। ओके, तो अभी मैं काफ़ी देर से साफ सफाई के अभियान में लगा पड़ा था और जितना भी कचरा था ना अपनी शॉप का भी और साथ ही साथ जो अपना ऑफिस था, ठीक है, उस दो दोनों का कचरा मैंने साफ कर दिया है।
और देखो कुछ कचरा ना अभी अपने बैकपैक में पड़ा, तो इसको निकाल निकाल के जो अपना डम्पस्टर है, ठीक है, मुझे इसमें फेंकना पड़ेगा, क्योंकि अभी कुछ सामान ना हमें जो अपना बैकपैक है ना उसमें स्टोर करके, ठीक है, अपनी शॉप में रखना पड़ेगा। और देखो बैकपैक अपने पास है ना भाई, ये काफ़ी ज़्यादा सही है, नहीं तो अभी ना मुझे काफ़ी बार भाई इधर उधर करना पड़ता है जिसमें अपना काफ़ी टाइम जाता है। लेकिन अभी ना अपने पास देखो एक दो तीन कीबोर्ड अपने पास पड़े हैं, ठीक है, ये तीनों के तीनों कीबोर्ड को हम बेच सकते हैं, लेकिन उससे पहले इसको मुझे रिपेयर करना पड़ेगा, ठीक है, अपने काउंटर को। चलो भाई इसको मैंने रिपेयर कर दिया। यहाँ पे जो अपना एम्प्लॉय है वो रहेगा, ठीक है, वो अपने जो कस्टमर्स हैं उनको हैंडल करेगा। तो उसके लिए मुझे अपना जो पीसी है, एक मिनट, नो इलेक्ट्रिसिटी, अच्छा ठीक है यार, इलेक्ट्रिसिटी मैंने ऑन तो करी नहीं, आ, मुझे पता है उसका कहाँ पे करना जाके, ठीक है, ये रहा इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक बॉक्स, ठीक है, मैंने इसको कर दिया रिपेयर। और बाकी अब जो इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई है वो आ चुकी होगी, मैं इसको करता हूँ ऑन, ठीक है, लाइट्स ऑन हो चुकी है। और इधर की भी जो लाइट्स है मैं फटाफट इसको भी ऑन करता हूँ ताकि थोड़ी सी रोशनी हो जाए। चलो भाई अब काफ़ी ज़्यादा बढ़िया अपनी शॉप लग रही है, पेंट करने की भी ज़रूरत नहीं है भाई इसको, मुझे लग रहा है कि पेंट करने की भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जो अपना पीसी है वो हो चुका है स्टार्ट। और इस बार अपने पास एक ऑप्शन और है सीसीटीवी का, पिछली बार ये ऑप्शन नहीं था। देखो अब ना इसमें चोरी वगैरह भी होगी, जैसे जो चोर है ना वो भी अपने उसमें आएंगे। और देखो मैं जो बैंक का कह रहा था ये रहा लोन डिपॉजिट्स, ठीक है, हम लोन भी ले सकते हैं, डिपॉजिट भी करवा सकते हैं। लोन लेंगे तो हमें इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा और अगर डिपॉजिट करेंगे पैसे तो हमें इंटरेस्ट मिलेगा। लेकिन अभी फटाफट से एक जो कस्टमर सॉरी जो एम्प्लॉय है, ठीक है, ये है ना, तो वह एक दिन का पचास डॉलर लेगी। और देखो इस बार हम गार्ड भी हायर कर सकते हैं और ये शील भी है, you your shop rating need to be equal और greater greater than three stars. लेकिन चलो वो तो हम बाद में कर ही लेंगे, सबसे पहले मैं इसको हायर करता हूँ, ठीक है, ओके। और इसको मैंने कर लिया hire. You need at least one shelf before opening the store, congratulations you hired a worker, ठीक है। मुझे एक शेल्फ चाहिए। और अभी ना एक मिनट रुको, एक मिनट, शेल्फ खरीदने खरीदने की ना अपने को ज़रूरत है नहीं, क्योंकि मैंने ना एक बाहर शेल्फ देखा है और देखो अपने जो एम्प्लॉय है वो भी आ चुका है। तो ना एक बड़ा सा बॉक्स था I think इधर ही कहीं आसपास, ये रहा, ठीक है, इसमें हाँ इसमें एक शेल्फ पड़ा है, ठीक है, इसको हम निकालते हैं और इसी को लेके चलते हैं, ओके। नहीं तो अपना थोड़ा सा पैसा चला जाता। अच्छा मैंने उस पर ध्यान दे दिया, ठीक है। तो ये जो शेल्फ है इसको निकाल के रखते हैं अपने हाथ में और उसके बाद इसको हम कर देते हैं इधर कॉर्नर पे प्लेस, थोड़ा सा पीछे और चलो भाई बिल्कुल परफेक्ट ये हो चुका है इधर, ठीक है। और अभी ना इसके ऊपर जो सामान है मुझे वो ला के रखना पड़ेगा। वैसे हम सामान अभी खरीद भी सकते हैं, लेकिन अभी थोड़ा सा सामान पड़ा है तो इसी को बेचते हैं ना भाई, थोड़ा सा पैसा बचाते हैं, ठीक है, इससे थोड़ा सा पैसा अपने को मिल जाएगा। अगर इसको भी निकालते हैं, इसको भी निकालते हैं। चलो भाई जो तीनों कीबोर्ड्स थे, ठीक है, मैंने उनको निकाल लिया और अभी इनको ले लेके ना फटाफट से जो अपना शेल्फ है, ठीक है, इसको ऊपर प्लेस करते हैं। इसको रखा यहाँ पे, ठीक है। तो एक मिनट इसको ऊपर साइड रखते हैं, ठीक है, यहाँ पे थोड़ा सा रोटेट करके रखते हैं ताकि एक ही मतलब एक ही रो में ना कम से कम तीन चार जो कीबोर्ड्स है वो आ जाए। थोड़ा सा स्पेस को अच्छे से हमें मैनेज करना है, ठीक है। और एक मिनट थोड़ा सा इसको साइड में करके रखते हैं, ठीक है। दो ये हो गए, ये गया अपना तीसरा, ठीक है, इसको रखते हैं इसके इधर साइड में। चलो भाई तीनों कीबोर्ड मैंने इधर रख दिए हैं, ठीक है। और अब एक मिनट रुको, अपनी जो शॉप है ना मुझे इसको ओपन करना पड़ेगा। वैसे अभी क्लोज्ड है क्योंकि अभी ये जो गेट है ना, वैसे एक मिनट रुको, इसको दोबारा बंद करके, ठीक है, एक मिनट दोबारा इसको बंद करते हैं और दोबारा करते हैं इसको क्लोज। चलो भाई अब जो अपनी शॉप है, ठीक है, वो ओपन हो चुकी है। हम्म, लेकिन देखो अभी ना रात के नौ बजने वाले हैं, तो मुझे लग नहीं रहा कि अभी कोई कस्टमर आएगा कि इतनी। कोई एक मिनट भाई साहब शायद से अपनी शॉप में आ रहा है। ओके क्या बात है भाई, मुझे लग रहा था कि रात हो चुकी है, एक भी कस्टमर अपनी शॉप में नहीं आएगा, लेकिन ये तो काफ़ी सही है कि भाई पहला जो कस्टमर है आखिरकार वो अपना आ चुका है। ठीक है, देखते हैं कि इसको कीबोर्ड चाहिए या फिर कुछ और चाहिए। मुझे लग रहा है इसको कीबोर्ड ही चाहिए। ठीक है, जो एक कीबोर्ड है इसने उठा लिया है। ओके नाइस, देखते हैं कि ये कीबोर्ड का कितने का आ, मतलब कितना हमें इससे पैसा मिलता है। ठीक है, जो अपना एम्प्लॉई है इसको हैंडल कर रहा है। ओके, और अपने पास छः सौ पड़े ना, वन फिफ्टी फोर नहीं भाई फिफ्टीन डॉलर भाई, वो डॉलर का साइन था, इससे हमें खाली जो पंद्रह डॉलर है, ठीक है, वो मिल चुके हैं। भाई मुझे लगा कि एक पुराने कीबोर्ड के बदले हमें एक सौ पचपन डॉलर मिलेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है, सिर्फ हमें पंद्रह डॉलर मिले हैं। लेकिन चलो कोई बात नहीं, वैसे भी वो कीबोर्ड तो अपने पास पहले से था भाई, हमने उसको कौन सा खरीदा था। और अगर सीसीटीवी मुझे लगाने अपनी शॉप में, बत्तीस सौ डॉलर यार, ये कुछ ज़्यादा नहीं हो गया भाई, बत्तीस सौ डॉलर तो अब अभी अपने पास नहीं है। और शॉप को पेंट करवाएं, रहने दो, शॉप तो अपनी पहले से पेंट रखी है, वैसे क्यों भाई बिना फालतू में पैसा वेस्ट करना। और देखो अगर माई शॉप में जाए तो अभी पंद्रह डॉलर अपने कैश बॉक्स में हो चुके हैं, इसको हम विड्रॉ भी कर सकते हैं, लेकिन जब दिन खत्म हो जाएगा ना तब मैं इसको विड्रॉ करूँगा। उससे पहले काम करता है, फर्नीचर मैं सोच रहा हूँ थोड़ा सा बाय कर लूँ, एक शेल्फ और सोच तो रहा था मैं बाय करने का, लेकिन भाई नाइन फिफ्टी नाइन डॉलर का एक शेल्फ है, ये बहुत ज़्यादा महंगा है। प्लांट्स वगैरह लाइट्स भी हम बाय कर सकते हैं इस बार, लेकिन यार मुझे लग रहा है कि इसको खरीद के ना अपना थोड़ा सा पैसा ही वेस्ट होगा। ठीक है, ये सब बाद में भी खरीद सकते हैं, पोस्टर्स वगैरह भी हम खरीद सकते हैं, लेकिन ये भी काफ़ी ज़्यादा महंगा है भाई, सौ डॉलर से नीचे का कुछ है ही नहीं भाई, इसको रहने दो। अभी ना मैं सोच रहा हूँ कि जो गुड्स है ना, ठीक है, उन्हीं को खरीदना चाहिए, जितना भी फर्नीचर है वो हम बाद में खरीदेंगे जब अपने पास थोड़ा सा अच्छा खासा पैसा हो जाएगा। टेबल में नहीं यार, टेबल ये कितने का, टू सेवेंटी सिक्स का है, हम्म, लेकिन रहने दो यार, मैं जो गुड्स है ना उन्हीं को खरीदता हूँ। ठीक है, छः सौ डॉलर में देखते हैं कितना सामान हम खरीद पाएंगे। तो सबसे पहले एक मिनट, ये मॉनिटर्स के भाई ये तो काफ़ी सस्ता है, फोर्टी सेवन डॉलर का है यार, ये काफ़ी बढ़िया भाई, इसको मैं एक बाय करता हूँ। ठीक है, ये तो काफ़ी सस्ता है, मुझे लग रहा था कि ये काफ़ी ज़्यादा महंगा होगा, लेकिन मॉनिटर तो काफ़ी सस्ता निकला। और देखो इस बार ना डॉलर का वो भी है कि इस पे हमें थोड़ा सा प्रॉफिट हो सकता है, ठीक है, और जो रेड वाले हैं उन पे हमें लॉस होगा, तो वो हमें सामान नहीं खरीदना। देखो जैसे कि ये वाला है ना, तो अगर मैं इसको बाय करूँगा, ठीक है, तो इस, इस पे अपने को लॉस होगा, ठीक है, इस पे आपको, अपने को प्रॉफिट नहीं होगा। लेकिन अगर मैं जो ग्रीन वाले हैं, ठीक है, जैसे कि ये वाला दूसरे वाला है अपने राइट साइड वाला जो कि सत्तर डॉलर का है, तो अगर मैं इसको बाय करता हूँ तो इस पर अपने को प्रॉफिट होगा। ठीक है, मैं एक इसको कर लेता हूँ। एक जो अपना माउस है, ठीक है, ये सात का है, ये है बीस का, मैं बीस वाला करता हूँ। और अगर माउस पैड में देखा जाए तो माउस पैड ये वाला पाँच वाला ठीक रहेगा। अभी तो हमें थोड़ा सस्ता सस्ता सामान बाय करना पड़ेगा, ठीक है। और ये टू ट्वेंटी थ्री का टोटल हो जाएगा 600 से नीचे का यार, मुझे देखना पड़ेगा, नहीं तो थोड़ा सा सामान मुझे कम करना पड़ेगा। स्पीकर्स की ज़रूरत है नहीं, ठीक है। और अभी एक काम करते हैं, इसको मैं देखता हूँ कितना फाइव ट्वेंटी थ्री डॉलर बन रहे हैं, ठीक है, परचेज करते हैं, ठीक है। और देखो इसमें हाँ शिपिंग का पंगा है कि हमें जो सामान है ना, ठीक है, वो तुरंत नहीं मिलेगा, तो उसके लिए हमें वेट करना पड़ता है, ठीक है, तो हमें थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। चलो कोई बात नहीं, तब तक हम वेट करते हैं। अगर जो टेबल है ना इसको बाय करने के लिए नहीं यार, सिर्फ सेवेंटी एटी डॉलर बचे भाई अपने पास, और ये 324 का एक है भाई, ये थोड़ा सा महंगा हो जाएगा, लेकिन चलो कोई बात नहीं, जब सामान आएगा ना तो उसको बेच के अपने पास थोड़ा सा जो पैसा वो इकट्ठा हो जाएगा। और टैक्स आ चुका है इसका, तो कॉस्ट ज़ीरो में इसको पे करता हूँ। और टैक्स ऑफ एरिया कितना, बीस डॉलर इसके यहाँ, वर्कर्स का भी अभी मुझे पचास डॉलर यार। लेकिन चलो अपने पास ना 5 दिन उसके लिए और 3 दिन अपने वर्कर के लिए, ठीक है। अगर 3 दिन के अंदर हम पे कर देंगे तो अपने को कोई एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं पे करने पड़ेंगे, और अगर हम 3 दिन के बाद पे करते हैं तो हमें जो एक्स्ट्रा चार्जेस है उनको पे करना पड़ेगा, ठीक है। कोई बात नहीं, हम 3 दिन के अंदर अंदर जो उनके आ, क्या कहते हैं जितने भी आ, उनके जो पैसे हैं ना, जो पेमेंट वगैरह है, ठीक है, उनको हम पे कर देंगे। ओ भाई अपना सारा सामान बिक भी गया। एक मिनट, इन्होंने कचरा भी फैला दिया है, तो पहले मैं इसको साफ कर देता हूँ। लेकिन भाई तीनों कीबोर्ड अपने इतनी जल्दी बिक गए भाई। मैं कह रहा था ना कि ये जो शहर है ना जहाँ पे अपनी शॉप है बहुत ही ज़्यादा मशहूर है भाई बंदे, क्योंकि देखो अपन पूरे एरिया में ना सिर्फ अपनी शॉप है जहाँ पे ये सारा सामान मिलता है, तो इसलिए अपनी जो क्या कहते हैं अपना को प्रॉफिट ना काफ़ी ज़्यादा होएगा और अपनी जो शॉप है वो काफ़ी ज़्यादा चलेगी भी। लेकिन यार सामान का हमें वेट करना पड़ेगा, ठीक है। वैसे अभी देखो रात के 1 बज रहा है, 2 बजने वाले हैं, लेकिन पता नहीं जो अपना सामान है वो कितनी देर बाद आएगा। एक काम करते हैं, जो गेट है ना इसको मैं ओपन, हाँ इसको ओपन कर सकता हूँ। एक मिनट यार, हाँ एक चीज़ और हो चुकी है। देखो पिछली बार क्या था कि हम खाना वगैरह भी खाने जा सकते थे, ठीक है, लेकिन अब ये सीन हट चुका है कि अब ना जो फूड की शॉप थी इन्होंने वो हटा दिया है। अपना ही ठीक है भाई, क्योंकि अपनी जो देखो एनर्जी है वो तो कम होएगी नहीं, तो हम पूरी रात पूरा दिन मेहनत करके जो अपनी शॉप है, ठीक है, उसकी जो रेपुटेशन है वो बढ़ा सकते हैं। और ये तो डोर अभी क्लोज है, चलो कोई बात नहीं, तब तक एक काम करते हैं, जब तक अपना सामान आता नहीं ना, ठीक है, तब तक जो अपनी शॉप है ना, ठीक है, हम उसी में रहते हैं। और एक चीज़ और, हमें एक चीज़ का और ध्यान देना है कि इस बार जो थिफ है, जो चोर है, ठीक है, वो भी आएगा। हाँ इस बार हमें जो हमारी शॉप है, ठीक है, उसमें चोरी भी हो सकती है, तो हमें उसका ध्यान देना पड़ेगा। वैसे अभी तो हमने हमें डरने की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि अभी तो सामान ही काफ़ी ज़्यादा कम है अपनी शॉप में, लेकिन हाँ जब भी अपनी शॉप में काफ़ी ज़्यादा सामान होएगा तो हमें उसका थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। एक बार ना चेक करके देखते हैं कि अगर मैं लोन लेता हूँ तो उस पर कितना जो इंटरेस्ट है, ठीक है, मुझे वो पे करना पड़ेगा, ठीक है। चलते हैं लोन्स में, तो अगर मैं पंद्रह सौ का लोन लूँगा तो मुझे उसके बदले अठारह सौ डॉलर पे करना पड़ेंगे, मतलब तीन सौ ज़्यादा डॉलर मुझे पे करने पड़ेंगे। और अगर मैं पाँच हज़ार का लेता हूँ तो मुझे छः हज़ार एक सौ पे करना पड़ेगा, ठीक है। और अगर मैं तेरह हज़ार का लेता हूँ तो मुझे पंद्रह हज़ार। भाई साहब मुझे लग रहा है तेरह हज़ार वाला ठीक है भाई, इस पर हमें पंद्रह हज़ार पे करना पड़ेगा, लेकिन हमें पैसा भी तो ज़्यादा मिलेगा, तो उससे हम अब, और भी ज़्यादा जो पैसा है वो अर्न कर सकते हैं। लेकिन यार अभी नहीं यार भाई, अभी मुझे ना लोन लेना बिल्कुल ठीक नहीं लग रहा है भाई। अभी ये जो बंदा ना अभी ना मेरी शॉप के आसपास घूम रहा था, और देखो भागता भागता शायद से अभी मेरी शॉप में जा रहा है कि एक मिनट भाई, भाई साहब ये तो चोर है, एक मिनट इसको मुझे पकड़ना पड़ेगा तेरी तरह।
वही मैं सोचूं भाई काफ़ी देर से ये बंदा ना काफ़ी देर से मेरी शॉप के आसपास भटकी जा रहा था। मुझे इस पर पहले शक हुआ था क्योंकि मैंने सोचा क्या पता ये बैगर होगा तो हम इससे पैसे वगैरह मांगने आएगा, लेकिन भाई ये तो चोर निकला। वो तो अच्छा मैंने इसको पकड़ लिया। और देखो अभी अपनी शॉप में सामान नहीं है फिर भी चोर आ रहे हैं। और सोचो अगर काफ़ी सारा अगर सामान हो गया फिर तो भाई चोरों की लाइन लग जाएगी, तो मुझे सीसीटीवी वगैरह लगाने पड़ेंगे। इधर से गायब क्यों नहीं हो रहा? ए, सॉरी मैडम सामान तो है नहीं, आपको खाली हाथ वापस जाना पड़ेगा। यार अपना सामान तो एक भी आ ही नहीं रहा भाई, अपना सामान ही नहीं आ रहा, काफ़ी टाइम हो चुका है। देखो अभी भी अपना जो सामान है वो आया नहीं है, पता नहीं कितनी देर बाद अपना जो सामान है वो आएगा। तो गाइस फाइनली पूरे दो दिन तक वेट करने के बाद आखिरकार जो अपना सामान है वो अब डिलीवर हो चुका है। अब देखो इस पे मैंने देखा कि आखिरकार जो अपना सामान है वो इतनी लेट क्यों आ रहा। तो जब मैंने अपनी पीसी में चेक करा ना तो उसमें था कि जो डिलीवरी ऑप्शन है ना हम उसको भी चेंज करवा सकते हैं। मतलब होता नहीं है कि हम अगर हमें सामान थोड़ा पहले मंगाना है तो हमें उसके थोड़े से एक्स्ट्रा पैसे पे करने पड़ते हैं। तो इसमें भी यही सीन है, बस हमें थोड़े से ज़्यादा पैसे पे करने पड़ेंगे अगर हमें सामान इंस्टेंटली चाहिए और या फिर एक दिन बाद चाहिए। लेकिन अगर दो दिन बाद चाहिए तो वो हमें डिलीवरी फ्री आती है उसकी, लेकिन उस पर हमें कोई चार्ज नहीं लगता। लेकिन एक मिनट रुको, एक पहला कस्टमर आ भी चुका भाई, ये खरीद रहा है क्या? खरीद लो सर, सर प्लीज़ खरीद लो। ठीक है चलो भाई, इसने जो कीबोर्ड है आखिरकार वो खरीद लिया, क्या बात है भाई। कीबोर्ड ही मैंने रखा और कीबोर्ड इसने खरीद भी लिया। ठीक है, जो माउस पैड उसको रखते हैं नीचे, फिर जो अपना माउस है ठीक है उसको रखते हैं यहाँ पे थोड़ा सा रोटेट, एक मिनट थोड़ा सा सीधा करते हैं। एक सौ चालीस डॉलर का अपना कीबोर्ड बिका भाई, कितने खरीदा था हमने? कीबोर्ड तो काफ़ी सस्ता हमने खरीदा था यार। ठीक है क्या बात है भाई, पैसा में थोड़ा सा मुझे लग रहा है ज़्यादा ही मिल गया, कुछ ज़्यादा ही मिल गया भाई हमें उसके बदले। ठीक है, जब अपने को प्रॉफिट होगा ना पूरा तब हमें पता चल जाए कि आखिरकार अपने को कितना ज़्यादा प्रॉफिट हो चुका है। तो जो सामान है मैंने उसको रख दिया और अभी ना अपने को काफ़ी सारी चीज़ें बाय करनी पड़ेगी, काफ़ी सारे शेल्फ बाय करने पड़ेंगे, काफ़ी सारा जो प्रोडक्ट्स है उनको बाय करना पड़ेगा। अपने पास अभी ट्वेंटी एट डॉलर अपने वॉलेट में है, लेकिन अगर हम चल के देखें ना तो अपने पास कितने पैसे हो चुके हैं टोटल अपने क्या कहते हैं कैश बॉक्स में। ठीक है, तो उसके लिए हमें जाना पड़ेगा किसमें किसमें माई शॉप में। इसमें अपने पास वन एटी फाइव, ठीक है मैं इसको विड्रॉ कर लेता हूँ। ओके तो इसको करते हैं विड्रॉ। अपने पास दो सौ तेरह डॉलर अपने पास हो चुके हैं। ठीक है, बिल यार एक तो ये बिल का अलग ही पंगा है भाई, बिल भी मुझे पे करने पड़ेंगे यार। एक देखो बीस डॉलर इसके गए, पचास फिर गए अपने वर्कर के, बीस इसके गए, फिर बीस दोबारा से एरिया के टैक्स के गए और पचास इसके गए। बहुत बढ़िया भाई, सिर्फ फिफ्टी फिफ्टी थ्री डॉलर बचे अपने पास। अब क्या कर सकते हैं, अब फिफ्टी थ्री डॉलर में कुछ आएगा क्या? एक बार मैं देख लूँ, इसमें तो कुछ नहीं है। कीबोर्ड हम खरीद सकते हैं एक, नहीं तीस वाला खरीद लूँ, हाँ इस पर ठीक है अपने को प्रॉफिट होगा। ठीक है तीस का ये हो गया। उसके बाद एक स्पीकर अगर देखें तो थर्टी सिक्स का, सतारह का और ये बीस का। एक काम करता हूँ मैं सतारह वाला बाय करता हूँ। इनका टोटल कितना हो गया फिफ्टी वन, क्या बात है, दो डॉलर अपने पास बच जाएंगे। ठीक है इसको मैं बाय करता हूँ। और देखो ये मैं कह रहा था ना कि अगर हमने फास्ट डिलीवरी करवानी है या फिर हमें स्टैंडर्ड डिलीवरी करानी है उसका भी अपने पास ऑप्शन है। लेकिन चलो कोई बात नहीं, अभी अपने पास पैसे कम है तो अभी जितना भी सामान बिकने दो। ठीक है ये सारा सामान बिक जाएगा तो ऐसे धीरे धीरे करके मैं काफ़ी सारा सामान और बाय करूंगा। ठीक है, और उसके बाद हम आ, अपनी जो शॉप है उसको बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बना लेंगे। तो ठीक है गाइस, आज के इस वाले एपिसोड को यहीं पर खत्म करते हैं। अगर आपको ये वाला एपिसोड बढ़िया लगा तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को subscribe कर दो, और जिसने अभी तक मुझे इंस्टा पे फॉलो नहीं करा फटाफट से जाकर फॉलो कर लो। और फिर मिलते हैं इसके नेक्स्ट एपिसोड में। तो नेक्स्ट एपिसोड देखना बिल्कुल भी मत भूलना।